नमस्कार, आप देख रहे हैं AB Star News. मैं हूं आपके साथ सपना वर्मा। स्वागत करती हूं आपका बॉलीवुड धमाल में, जहां हम आपको बताते हैं बॉलीवुड से जुड़ी कुछ चटपटी और लेटेस्ट गॉसिप्स के बारे में। बॉलीवुड धमाल में आज की शुरुआत करते हैं श्वेता तिवारी की खबर से। श्वेता तिवारी जो कि इन दिनों काफ़ी ज़्यादा ट्रोल हो रही हैं, इसके साथ साथ उनकी काफ़ी ज़्यादा आलोचना हो रही है। दरअसल ये पूरा मामला उनके एक विवादित बयान से जुड़ा है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एक्ट्रेस श्वेता तिवारी इन दिनों अपने विवादित बयान की वजह से घिरती हुई नजर आ रही है, जिस वजह से उनकी मुश्किलें भी बढ़ रही हैं, जिसको लेकर उनके खिलाफ कई जगह पर प्रदर्शन की खबरें भी सामने आ रही हैं। दरअसल इसकी वजह मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में दो दिन पहले अपने अंडरगारमेंट्स और साथ ही साथ भगवान को लेकर मीडिया के सामने एक विवादित बयान से जुड़ा है। उनकी ब्रा, उन्होंने बयान दिया कि उनकी ब्रा को साइज भगवान ले रहे हैं, जिसके बाद उनके खिलाफ श्यामला हिल्स थाने में एफआईआर दर्ज कराई गई। इसको लेकर प्रदेश के गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने श्वेता तिवारी के बयान को सुनने के बाद आपत्ति जताई है। उन्होंने भोपाल पुलिस कमिश्नर को 24 घंटे के अंदर पूरे मामले पर रिपोर्ट देने को कहा है। वहीं इसको लेकर कुछ हिंदूवादी संगठनों की ओर से भी उनकी पुतले फूंकने और साथ ही साथ इस बयान को लेकर ठोस कार्रवाई की मांग जताई जा रही है। सलमान खान का नया गाना जल्द ही रिलीज होने वाला है। इसको लेकर उन्होंने अपने इंस्टाग्राम पर अपने नए गाने का टीजर शेयर किया है, जिसको लेकर फैंस काफी उत्साहित नजर आ रहे हैं। आपको बता दें कि सलमान भाई का मैं चला भाईजान का जो गाना है, उसके बाद अब उनका नया गाना आने वाला है, जिसका नाम है डांस विद मी। सलमान की आवाज़ में इस गाने के टीजर को जल्द ही रिलीज कर दिया गया है। सलमान खान ने अपने ऑफिशियल इंस्टाग्राम पर इस गाने की लॉन्च की जानकारी दी है। इसका उन्होंने वीडियो शेयर किया है, जिसमें वो कूल और अलग लुक में नज़र आ रहे हैं। वो काफ़ी स्टाइलिश लग रहे हैं, जिसको लेकर उनके फैंस भी काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है। इसको लेकर उनके फैंस ने उनके पोस्ट पर तमाम तरीके से रिएक्शंस दिए हैं। सोशल मीडिया पर Javed Akhtar इन दिनों ट्रोलिंग का शिकार हो गए हैं। अपने एक बयान के कारण वो ट्रोल होते हुए नजर आ रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रविवार को India गेट पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस की होलोग्राम प्रतिमा का अनावरण किया। वहां पर नेताजी की ग्रेनाइट की प्रतिमा रखी जाएगी। इस प्रतिमा का निर-, निर्माण मशहूर मूर्तिकार अद्वैत गणनायक कर रहे हैं। इसे लेकर पूरे देश में चर्चा हो रही है। अब इस मामले में गीतकार Javed Akhtar ने भी अपना पक्ष रख दिया। Javed Akhtar का मानना है कि नेताजी की प्रतिमा लगाने का विचार तो अच्छा है, लेकिन इसकी पोजीशन का चुनाव सही नहीं है। जावेद ने अपने इस ट्वीट के अंदाज में इसे लिखा, जिसके बाद वो ट्रोल का शिकार हो गए। जावेद लिखते हैं कि नेताजी की प्रतिमा का विचार तो अच्छा है, लेकिन प्रतिमा को लेकर पसंद सही नहीं है। पूरे दिन इस प्रतिमा के इर्द गिर्द ट्रैफिक चलता रहेगा और प्रतिमा का पोज सैल्यूट करते हुए होगा। ये उनकी प्रतिष्ठा के हिसाब से ठीक नहीं है। अगर इस प्रतिमा में वो बैठे हुए होते या फिर अपने हाथ को हवा में लहराते जैसे कोई नारे लगा रहे होते तो अच्छा होता। Javed Akhtar के इस ट्वीट के बाद अब वो सोशल मीडिया पर अलग-अलग प्रतिक्रियाओं का शिकार हो रहे हैं। साथ ही साथ उनको कई यूजर्स ने कमेंट करते हुए ट्रोल किया है। इसको लेकर मोदी जी की भी आलोचना, आपको बता दें कि इसको लेकर एक यूजर्स लिखते हैं कि आपको तो बस मोदी जी की आलोचना करनी आती है, चाहे वजह कुछ भी हो। नागिन सीरियल से मशहूर हुई मौनी रॉय ने शादी रचा ली है। अपने बॉयफ्रेंड सूरज के साथ उन्होंने शादी कर ली, जिसको लेकर काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पर उनकी फ़ोटोज़ हैं जो वायरल हो रही हैं। आपको बता दें कि एक्टर मौनी रॉय ने बीते रोज़ अपने long time boyfriend Suraj Nambiar से शादी कर ली है। इस कपल ने दिन दिन में दक्षिण भारतीय के तौर तरीकों से शादी की, वहीं रात में इसने बंगाली रीति रिवाज से शादी की। मोनी अपने दोनों ही ब्राइडल लुक में काफ़ी खूबसूरत लगी। मोनी ने अपनी बंगाली वेडिंग में डिज़ाइनर लहंगा पहना था, जो कि सब्यसाची ने बनाया था। उनकी शादी और ब्राइडल लुक की तस्वीरें अब इंटरनेट पर खूब वायरल हो रही हैं। मोनी के ब्राइडल दुपट्टे के किनारे पर आयुष्मती भव लिखा था। मोनी का लहंगे की कीमत लाखों रुपए की बताई जा रही है। कन्नड़ फिल्म निर्माता का आज निधन हो गया है। कट्टे रामचंद्र का आज निधन हो गया है। पचहत्तर साल की उम्र में। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फिल्म निर्माता कट्टे रामचंद्र का बेंगलुरु में निधन हो गया है। वो पिचहत्तर साल के थे। उनका अंतिम संस्कार बेंगलुरु में ही किया जाएगा। अपने चार दशकों से करियर के उन्होंने कई फिल्में साथ साथ धारावाहिकों का भी निर्देशन किया। कन्नड़ फिल्म इंडस्ट्री में उन शोक की लहर इस बार साफ देखने को दिख रही है। उनके निधन पर शोक व्यक्त किया जा रहा है। आपको बता दें कि कट्टे रामचंद्र का जन्म 15 फरवरी साल उन्नीस सौ सैंतालीस को हुआ था। उन्होंने कई फिल्में रिलीज करी। साल उन्नीस सौ तिरानवे में उनकी पहली फिल्म रिलीज हुई, जिसमें कि विष्णुवर्धन ने मुख्य भूमिका निभाई थी। बॉलीवुड धमाल में आज के लिए बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाज़त। देश और दुनिया से जुड़ी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए AB Star News. नमस्कार।